हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं website development with PHP। और आज के इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं कि किस प्रकार से हम लोग फाइल में राइट करवा सकते हैं। प्रीवियस क्लास में हम लोग हम लोगों ने देखा था कि कैसे हम लोग फाइल को रीड कर सकते हैं और इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं फाइल को राइट करना। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, मैं दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एक फ़ाइल मैंने क्रिएट किया है, एक बना हुआ फाइल है। जैसे प्रीवियस क्लास आप देखे होंगे तो इस यही फाइल हम लोग बनाए थे ना। तो यहाँ पे जितना भी कंटेंट है अगर मैं हटा देता हूँ पहले, ओके। और उसके बाद अभी इसी फाइल को मैं ओपन करूँगा। तो ओपन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को एक वेरिएबल यहाँ लेना है। उसके बाद में यहाँ पे हम लोग ओपन फंक्शन का यूज़ करेंगे और उसके बाद में यहाँ पे सॉरी खाली ओपन नहीं लिखना होता है, एफ ओपन लिखना होगा, फाइल ओपन, ठीक है, ये फंक्शन है। और उसके बाद में यहाँ पे हम लोग को एड्रेस देना होगा, पाथ देना होगा। तो अभी क्या है कि ये मेरा PHP वाला फाइल और मेरा टेक्स्ट वाला फाइल दोनों एक ही फोल्डर में है, इसीलिए अगर मैं यहाँ पे सिर्फ इस फाइल का नाम लिख दूँ तो भी मेरा काम हो जाएगा। मगर अगर ये अदर फोल्डर में रहता तो मेरे को फोल्डर का नाम देना होता। पहले यहाँ पे हम लोग फोल्डर का नाम देते, फिर स्लैश देते, समथिंग समथिंग इसका पूरा का पूरा पाथ देना होता। बट अभी हम लोगों को कुछ देना नहीं होगा। अब देखिए ऐप ओपन फंक्शन जो है ये दो पैरामीटर लेता है। आप पहला क्लास देखे होंगे तो आपको पता ही होगा, एक फाइल का पाथ, दूसरा किस मोड में इसको हम लोग ओपन करना चाहते हैं। तो रीड करना रहता है तो हम लोग आर मोड में ओपन करते हैं। अभी हम लोग को राइट करना है तो यहाँ पे हम लोग को डब्ल्यू लिख देना है। दैट मीन्स ये ओपन करके देगा हम लोगों को राइट मोड में, ओके। उसके बाद में यहाँ और डाई फंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं हम लोग, बट मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। मैं आगे यहाँ पे फिर क्या करने वाला, मैं एक वेरिएबल और ले ले रहा हूँ। इस वेरिएबल का नाम मैं टेक्स्ट दे रहा हूँ और यहाँ पे सिंपल मैं टेक्स्ट लिख रहा हूँ, माई नेम इज सचिन, और फिर यहाँ पे स्लैश एन दे देता हूँ मैं, ठीक है, नेक्स्ट लाइन के लिए। और अब मैं क्या करने वाला हूँ कि अब ये वाला जो मेरा टेक्स्ट है ना, इसको मैं इसमें राइट करवाऊंगा माई डॉट टी एक्स टी वाला फाइल में। तो इसके लिए मेरे को फिर से एक फंक्शन का यूज़ करना होगा और उस फंक्शन का नाम क्या है, F write function. F write function में क्या करना होता है कि सबसे पहले तो फाइल का नाम, जिस फाइल में आप, मतलब फाइल का नाम मतलब जैसे यहाँ पे जो हम लोग एफ एक वेरिएबल लिए ना, जिस जिसके जरिए हम लोग फाइल को ओपन करवाए हैं, इसको पास करना होगा। और उसके बाद में जो टेक्स्ट आप डालना चाहते हैं, जो वैल्यू आपको डालना है, उसको यहाँ पास करना होगा इस तरह से।
अब ये वाला मेरा एरर दिखाने का कारण सिंपल है कि यहाँ पे मैंने इस तरह से इसको बंद नहीं किया था, ठीक है। इतना लिखने के बाद मैं एक बार आपको दिखा दूं कि यहाँ पे आप गौर करिएगा कि यहाँ पे सारा डाटा मैंने डिलीट कर दिया, यहाँ पे कोई भी वैल्यू, कोई भी टेक्स्ट लिखा हुआ नहीं है इस फाइल में। और इसमें अभी हम लोग लिखने जा रहे हैं कैसे, यहाँ पे एफ राइट फंक्शन का मदद से। तो अगर मैं अभी आपको ले जाऊं ब्राउज़र में और यहाँ पे अगर मैं इसको रिफ़्रेश करूं तो that means मेरा PHP वाला फाइल जो है वो एग्जीक्यूट हुआ। अब अगर वापस से मैं यहाँ लेके आऊँ और my dot T X T में आपको दिखाऊँ तो देखिए यहाँ पे जहाँ पे कुछ भी लिखा हुआ नहीं था, अब हम लोगों को यहाँ पे दिख रहा है my name is Sachin. क्या दिख रहा है? My name is Sachin. अच्छा, और एक चीज़ मान लीजिए कि यहाँ पे ऐसा फाइल नेम अगर मैं देता जो फाइल यहाँ बना ही नहीं होता तो क्या करता ये फंक्शन। मान लीजिए मैं यहाँ लिख देता एन ई डब्ल्यू और उसके बाद मैं यहाँ जाता और इसको मैं एक बार रिफ़्रेश करता तो ये एग्जीक्यूट हो गया है। और अब मैं वापस आपको फोल्डर में लेके आऊँ तो ये जो मोड है ना, राइट मोड, ये क्या किया, मेरे को एक फाइल क्रिएट करके दे दिया और जो इसके अंदर में मैं राइट करवाना चाहता था वो वैल्यू उसमें राइट भी करवा दिया, ठीक है। अब मैं आपको और एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि मान लीजिए कि इसमें कुछ हम लोग अलग से और डाटा डालना चाहते हैं, अगर जैसे यहाँ my name is Sachin था और अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहता कि I M A C O M P U T E R computer T E A C H E R teacher, और then अगर मैं वापस यहाँ जाऊँ और इसको एक बार रिफ़्रेश कर दूँ और वापस से अगर मैं आपको उस फाइल में लेके जाऊँगा new dot T X T में, तो ये प्रीवियस लिखा हुआ जो मेरा था टेक्स्ट उसको ये हटा देगा और ये पहला लाइन से ही मतलब इसका कर्सर शुरू होता है, मतलब प्रीवियस लिखा हुआ डिलीट हो जाएगा जब भी मैं इसमें नया वैल्यू ऐड करूँगा। उसके लिए हम लोग अलग से क्लास में देखेंगे कि किस प्रकार से बना हुआ फाइल में हम लोग कोई वैल्यू को इंसर्ट करवा सकते हैं, टेक्स्ट को इंसर्ट करवा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको मेरा आज का ये क्लास अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।